Calcium एक मिनरल है जो कई प्रकार के शारीरिक कार्यों के लिए ज़रूरी है। Calcium कई अलग अलग फूड इंग्रेडिएंट में पाया जाता है। कुछ ऐसे भी है जो इस मिनरल से विशेष रूप से समृद्ध है। आज इस वीडियो में मैं आपको सबसे ज़्यादा calcium किस चीज़ में होता है और भोजन में पाए जाने वाले calcium की मात्रा के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे आहार में calcium का महत्व। Calcium एक आवश्यक मिनरल है जो अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाए रखने के लिए जाना जाता है। Calcium अलग-अलग शारीरिक प्रक्रियाओं में भी शामिल होता है, जिसमें muscle function, nerve transmission, hormone secretion और Blood Clotting शामिल है। बचपन और किशोरावस्था के दौरान पर्याप्त calcium का सेवन विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह हड्डियों को तीव्र वृद्धि और विकास के लिए जिम्मेदार होता है। Calcium हर उम्र के लोगों के लिए ज़रूरी है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, हड्डियां नेचुरली रूप से अधिक नाजुक हो जाती हैं, जिससे ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर के जोखिम को कम करने में मदद करने के लिए calcium का पर्याप्त सेवन सुनिश्चित करना आवश्यक हो जाता है। दूध और पनीर जैसे डेयरी उत्पादकों में calcium की मात्रा अच्छी होती है। उनके अलावा कई अन्य स्रोत हैं जो डेली calcium आवश्यकताओं को पूरा करने में कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। जो लोग लैक्टोज इंटॉलरेंट हैं, शाकाहारी हैं या बस अल्टरनेटिव सोर्सेज की तलाश में हैं, उनके लिए अन्य calcium युक्त खाद्य पदार्थ जैसे बादाम, पत्तेदार सब्जी और मछली वगैरह हैं। अब हम जानेंगे सबसे ज़्यादा calcium किस चीज़ में होता है। अंडे में कितना calcium होता है। जब calcium युक्त खाद्य पदार्थ की बात आती है तो अंडा सबसे पहले दिमाग में नहीं आता है। आमतौर पर प्रोटीन और हेल्दी फैट से जुड़े अंडे को अक्सर calcium के एक महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में नज़रअंदाज कर दिया जाता है। अंडे में calcium की मात्रा अंडे के आकार और प्रकार के आधार पर अलग हो सकती है। एवरेज एक अंडे में लगभग 20 से 30 मिलीग्राम calcium होता है। Calcium मुख्य रूप से अंडे में छिलके में पाया जाता है और अंडे की जर्दी और अंडे की सफ़ेदी में calcium की मात्रा कम होती है। अंडे में पाया जाने वाला calcium शरीर द्वारा आसानी से अवशोषित हो जाता है, जिससे ये उन लोगों के लिए एक बेस्ट स्रोत बन जाता है जो अपने calcium सेवन को बढ़ाना चाहते हैं। नंबर टू, दूध में कितना calcium होता है। दूध calcium का एक अच्छा स्रोत है जो मजबूत हड्डियों और दांतों के साथ-साथ अन्य शारीरिक कार्यों के लिए महत्वपूर्ण है। दूध में calcium की मात्रा दूध के प्रकार और उसमें फैट की मात्रा जैसे कारकों के आधार पर अलग हो सकती है। गाय का दूध calcium का एक समृद्ध स्रोत होता है। इसमें प्रति कप लगभग 300 मिलीग्राम calcium होता है। गाय का दूध न केवल calcium की एक महत्वपूर्ण मात्रा प्रोवाइड करता है, बल्कि इसमें vitamin D जैसे अन्य आवश्यक पोषक तत्व भी होते हैं जो calcium के अवशोषण में सहायता करते हैं, मतलब कि बॉडी में अब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं। जो लोग लैक्टोज इंटॉलरेंट हैं या पौधे आधारित विकल्प पसंद करते हैं, उनके लिए बादाम का दूध और सोया का दूध बेहतरीन विकल्प हैं।
बादाम के दूध में आमतौर पर प्रति कप लगभग 450 मिलीग्राम calcium होता है, जो इसे गाय के दूध के बराबर बनाता है। इसमें कैलोरी भी कम होती है और यह अच्छी मात्रा में विटामिन ई प्रोवाइड करता है। सोया दूध एक और calcium युक्त विकल्प है, जिसमें प्रति कप लगभग 300 मिलीग्राम calcium होता है। calcium का अच्छा स्रोत होने के अलावा सोया दूध आवश्यक एमिनो एसिड भी प्रोवाइड करता है, जो अक्सर vitamin D से भरपूर होता है। नंबर थ्री, बादाम में कितना calcium होता है? प्रत्येक बादाम की गिरी में calcium की मात्रा अलग अलग हो सकती है, लेकिन एवरेज प्रति 100 ग्राम बादाम में लगभग 264 मिलीग्राम calcium होता है। ध्यान रखें कि बादाम की वैरायटी और प्रोसेसिंग विधियों जैसे कारकों के आधार पर ये थोड़े भिन्न अलग हो सकते हैं। बादाम प्रोटीन, हेल्दी फैट और आहार फाइबर जैसे अन्य आवश्यक न्यूट्रिएंट्स के साथ साथ calcium का भी अच्छा स्रोत है। अब हम बात करेंगे calcium किन किन चीज़ों में पाया जाता है। calcium के मोस्ट सोर्सेस हैं डेयरी उत्पादक जैसे कि पनीर, दही, दूध। कुछ और फूड इंग्रेडिएंट्स भी हैं जिसमें calcium पाया जाता है। पनीर calcium का एक अच्छा स्रोत है। दही भी calcium का एक अच्छा स्रोत है जो calcium के साथ साथ प्रोबायोटिक्स भी प्रोवाइड करती है। बादाम भी स्रोत होता है जो calcium प्रोवाइड करता है और इसमें मैग्नीशियम और vitamin D जैसे तत्व भी होते हैं जो calcium को उपयोग और अवशोषण का समर्थन करते हैं। पत्तेदार सब्जियां, कुछ पत्तेदार सब्जियां भी calcium का स्रोत हो सकती हैं जैसे कि पालक, केल और कोलार्ड। टोफू, टोफू एक पौधा आधारित प्रोटीन स्रोत होता है और calcium की महत्वपूर्ण मात्रा प्रोवाइड करता है। इन एडिशन टू मिल्क कुछ पौधे आधारित दूध उपलब्ध होते हैं जैसे कि सोया दूध, बादाम का दूध और जौ का दूध जो calcium से समृद्ध होते हैं। अब हम बात करेंगे calcium अवशोषण को अधिकतम करने के लिए सुझाव, मतलब कि calcium को हमें किस चीज़ के साथ लेना चाहिए ताकि वो बॉडी में अब्जॉर्ब हो। मजबूत हड्डियों और अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए डेली calcium आवश्यकताओं को पूरा करना ज़रूरी है। केवल calcium से भरपूर खाद्य पदार्थ का सेवन इनफ नहीं होता है, calcium का अवशोषण भी ज़रूरी है। vitamin D की उपस्थिति में calcium का अवशोषण काफ़ी बढ़ जाता है। पर्याप्त धूप ले क्योंकि यह vitamin D का प्राकृतिक स्रोत है। इसके अतिरिक्त vitamin D से भरपूर खाद्य पदार्थ को अपने आहार में शामिल करने पर विचार करें, जैसे वसायुक्त मछली और फोर्टिफाइड डेयरी उत्पाद। calcium को विटामिन के के साथ मिलाएं। विटामिन के calcium मेटाबॉलिज्म और हड्डियों के स्वास्थ्य का समर्थन करने के लिए जाना जाता है। calcium अवशोषण को अनुकूलित करने के लिए भोजन में पालक, केला और ब्रोकली जैसे खाद्य पदार्थों को शामिल करें। एक ही भोजन में अपना सारा calcium लेने के बजाय इसे पूरे दिन में छोटी-छोटी मात्रा में लें। ये शरीर को calcium को अधिक प्रभावी ढंग से अवशोषित और उपयोग करने में हेल्प करेगा। एक्स्ट्रा सोडियम और कैफीन से बचें।
हाई सोडियम सेवन से यूरिन के माध्यम से calcium का उत्सर्जन बढ़ता है, जिससे अवशोषण कम होता है। इसी तरह एक्स्ट्रा कैफीन का सेवन calcium अवशोषण में बाधा क्रिएट करता है। संतुलित आहार बनाए रखने और calcium सेवन मेक श्योर करने के लिए डिफरेंट फूड इंग्रेडिएंट्स में calcium की क्वांटिटी समझना ज़रूरी है। अलग अलग प्रकार के calcium युक्त खाद्य पदार्थों को शामिल करके संतुलित आहार बनाए रखकर अपने स्वास्थ्य का ध्यान रख सकते हैं और साथ ही मजबूत हड्डियों और दांतों के लाभ का जीवन पर आनंद उठा सकते हैं। I hope this was helpful. Have a great day. Thank you.